Hello everyone, welcome to study squad. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं क्लास एट्थ हिंदी की बुक का चैप्टर एटीन टोपी। और जो चैप्टर टोपी है उसका ये पार्ट टू है। इससे पहले हमने पार्ट वन में काफ़ी सारा चैप्टर कवर कर लिया था। अब आगे का यहाँ से यहाँ तक का चैप्टर हम लोगों ने कवर कर लिया था कि वो राजा के महल के पास आकर के बैठ गई, वो टोपी पहन के चिड़िया। तो फिर आगे राजा की इतनी आओ भगत कर रहे थे सब लोग, तो उसको देखते हैं। उसी वक्त राजा अपने चबूतरे पर जब वहाँ पर जाकर के पहुँची थी ना चिड़िया, तो तभी राजा अपने चबूतरे पर बैठे हुए थे और मालिश वगैरह जो भी है करवा रहे थे। तो चबूतरे पर टहलुओं से खुली धूप में फुलेल की मालिश करवा रहे थे, तो वो भी मालिश करवा रहे थे अपनी। राजा उस वक्त अधनंगा बदन और नंगे सिर था, तो नंगे सिर था और अधनंगा बदन था राजा का उस समय पर। एक टलहुआ सिर पर चंपी कर रहा था, तो दूसरा हाथ पाँव की उंगलियाँ फोड़ रहा था, मतलब वही चटका रहा था, होता है ना, तो वो कर रहा था एक इंसान। तो तीसरा पीठ पर मुक्के मार रहा था, तो चौथा पिंडली पर गुद्दी काट रहा था। तो मतलब बेसिकली जो मालिश होती है ना, पूरी तरीके से राजा की मालिश में सब लोग लगे हुए थे। गौरैया कुंजरे पर से चिल्लाई, तो कुंजरा मतलब आगे का जो स्ट्रक्चर है जहाँ पे वो बैठी थी वहाँ से वो चिल्लाई, मेरे सर पर टोपी, राजा के सर पर टोपी नहीं, राजा के सर पर टोपी नहीं। तो इस तरीके से वो चिल्लाई कि राजा के सर पर टोपी नहीं है। मालिश करवाते राजा की नज़र गौरैया से टकराई। गौरैया के सर पर फुदनेदार टोपी देखकर उसकी अकल चकरा गई। वह तो लगातार रटे जा रही थी, मेरे सर पर टोपी, राजा के सर पर टोपी नहीं। तो राजा की नज़र उस गौरैया पे पड़ी और देखा कि उस गौरैया ने तो टोपी पहन रखी है और राजा ने टोपी नहीं पहन रखी थी। अरे कोई मेरी टोपी लाओ जरा जल्दी, राजा दोनों हाथ से अपना सिर ढकते हुए चिल्लाया। तो एकदम से राजा चिल्लाया कि कोई मेरी टोपी लेके आओ। टोपी आ गई, राजा ने झट पहन ली। देख रही फदगुद्दी, मेरी टोपी में पांच फुदके। गौरैया ने अब दूसरा ही राग अलापना शुरू कर दिया। राजा की टोपी में एक भी नहीं, मेरी टोपी में पांच फुदके, राजा की टोपी में फुदके नहीं। तो उसके में फुदके थे ना, डिज़ाइन था, तो राजा की टोपी में नहीं था। अब वो ये चिल्लाने लगी। राजा को बेहद ऐठी सी महसूस हुई। इस मुल्क के महाबली राजा के सामने एक चिड़िया की यह मजाल, वह बुरी तरह बिगड़ गया। इस फुदगुदी की गर्दन मसल दो, पखने नोच लो, सिपाहियों देर ना करो। तो वो सिपाहियों को उसने ऑर्डर दे दिया कि ये जो है चिड़िया, इसको नोच करके ख़त्म कर दो। क्षमा करें महाराज, मंत्री ने हाथ जोड़ दिए। मच्छर मारकर हाथ क्यों गंदे करना, अपने आप चली जाएगी। तो मंत्री कहने लगा कि क्या फ़ायदा मारने का, अपने हाथ क्यों गंदे करे, खुद चली जाएगी। तब राजा सिपाहियों से बोला, यह ऐसे नहीं मानेगी, इसकी टोपी छीन ले आओ, इसे मैं पैरों से ठोकर मारूंगा। तो कहा कि चलो ठीक है, मारते नहीं है बट इसकी टोपी ले आओ, उसको मैं पैरों से ठोकर मार दूंगा। एक सिपाही ने गुलेल मारकर गौरैया की टोपी नीचे गिरा दी, तो दूसरे सिपाही ने, ने झटपट टोपी लपक ली और राजा के सामने पेश कर दिया। राजा टोपी को पैरों से मसलने ही जा रहा था कि उसकी खूबसूरती देखकर दंग रह गया। तो राजा उस टोपी को मसलने जा रहा था, तभी उसकी खूबसूरती देखी तो लगा कि वाह कितनी अच्छी है।
कारीगरी के इस नायाब नमूने को देखकर वह जड़ हो गया। मेरे राज में मेरे सिवा इतनी खूबसूरत टोपी किसी दूसरे के पास कैसे पहुँची? सोचते हुए राजा उसे उलट पुलट देखने लगा। तो वो सोचने लगा कि मेरे राज में मेरे अलावा किसी के पास इतनी खूबसूरत टोपी कैसे हो सकती है? इसकी इतनी नगीना टोपी इस मुल्क में बनाई किसने? तो वो सोचते हैं कि इस देश में इतनी अच्छी टोपी किसने बनाई? राजा के मन में एक ख्याल आया, अब तो उस हुनरमंद कारीगर की खोज होने लगी। राजा चाहे और पता ना चले तो वही पता लग गया। गिरते पड़ते दर्जी हाजिर हुआ। दुहाई अन्नदाता, इतनी बढ़िया टोपी तुमने कभी हमारे लिए क्यों नहीं बनाई? मेघों की गड़गड़ाहट की मानिंद राजा की आवाज़ निकली। तो मेघ जैसे गरजते हैं बहुत ही तेज, इस तरीके से राजा ने बोला कि इतनी खूबसूरत टोपी तुमने मेरे लिए तो कभी नहीं बनाई, इसके लिए कैसे बना दी? दुहाई अन्नदाता, हमें दुहाई नहीं, वजह बताओ। कपड़ा बहुत उम्दा था सरकार, एकदम गफश और जबीद। ऐसा उम्दा कपड़ा किसने बुना? नाक की मानिंद राज राजा फूक मारने लगा, नाक की तरह फूक मारने लगा। गिरते पड़ते बुनकर हाजिर हुआ, मारे बख्शे सरकार। तो फिर बुनकर भी हाजिर हो गया कि भाई इतना अच्छा कपड़ा कैसे बुना? तो वो कहता है माफ़ी नहीं, वजह बताओ। माफ़ी मांगने लगता है राजा से बुनकर कि भाई मैंने आपके लिए नहीं बनाई थी अच्छी और इसके लिए बना दी। तो फिर सूत बड़ा उम्दा था सरकार, एकदम महीन और लच्छेदार। तो कहते हैं सूत बहुत अच्छा था, इतना महीन सूत किसने काता? शेर की मानिंद राजा ने दहाड़ मारी। तो शेर की तरह राजा ने दहाड़ मारी, कितना अच्छा सूत किसने काता? गिरते पड़ते कोरी हाजिर हुआ। जान बख्शे महाराज, जान नहीं वजह बताओ। तो फिर से कहा कि वजह बताओ कि कैसे इतना अच्छा सूत काता। तो कहते हैं रुई बड़ी बेहतरीन थी सरकार, एकदम बादलों की तरह धुनी हुई, इतनी बेहतरीन रुई किसने धुनी? बिजली की तरह राजा की आवाज़ कट की फिर से राजा कड़का की इतनी बेहतरीन रुई किसने धुनी? हाफते छाती पीटते दुनिया हाजिर हुआ। खमा अन्नदाता, खमा, खमा का मतलब यहाँ पर है क्षमा। वजह बताओ, राजा गुस्से से कांप रहा था। तुम चारों ने मिलकर इस गौरैया का काम किया, हमारे लिए आज तक ऐसा काम क्यों नहीं किया? तो कहते हैं आपके लिए भी किया सरकार। दुनिया ने ज़मीन पर लेटकर कहा आगे भी आपके लिए करेंगे। तो कहा दुनिया ने कि भाई आपके लिए ही किया है आज तक काम, आगे भी आपके लिए करेंगे। हमारे लिए अब तक तो जो काम हुआ है उसमें इतनी नफासत क्यों नहीं, मतलब इतना अच्छा क्यों नहीं था? अभय दान दे तो बोलू सरकार। दुनिया बोला चलो दिया। तो अभय दान मतलब क्षमा दे तो बोलो। बताऊँ महाराज, इस गौरैया ने जो भी काम करवाया उसका आधा हिस्सा हमें देती थी, जिससे पास बहुत कुछ है, वह कुछ भी नहीं देता। इसके पास कुछ भी नहीं था, फिर भी ये आधा दे देती थी, इसलिए इसके काम में अपने आप नफाकत आ गई सरकार। दुनिया दंडवत पर दंडवत किए जा रहा था। तो मतलब लेट कर बोल रहा था कि मतलब इसके पास कुछ नहीं था, फिर भी अपना जो भी इसका था वो आधा हमें दे रही थी, इसलिए इसके काम में इतनी ज़्यादा खूबसूरती आ गई। और जिसके पास सब कुछ है वो हमें कुछ नहीं देता, इसलिए उसके काम में इतनी अच्छे से हमारा हम नहीं कर पाते। देख लें देख लें राजा, आंखों में उंगली उंगली डालकर देख लें, इसके लिए पूरे मोल चुकाए हैं, बेकार की नहीं है यह। गौरैया फिर चिल्लाने लगी। तो गौरैया कहने लगी, बेगार। बेगार का मतलब होता है बिना पैसे के काम नहीं करवाया है, पूरी कीमत दे के करवाया है। यह राजा तो कंगाल है, निरा कंगाल, इसका धन घट गया है, इसे टोपी तक नहीं जुड़ती, तभी तो इसने मेरी टोपी छीन ली। तो गौरैया और चिल्लाने लगी कि राजा तो कंगाल है, इसके पास तो पैसा ही नहीं है, तभी तो इससे एक टोपी भी नहीं ली जा रही है और मेरी टोपी छीन ली इसने। राजा तो वाकई अकबका गया था। एक तो तमाम कारीगरों ने उसकी मदद की थी, दूसरी इस टोपी के सामने अपनी टोपी की कमर सूरती। कमर सूरती का मतलब यहाँ पे यह है कि मतलब अच्छी नहीं लग रही थी, कम लग रही थी। जैसे कि गौरैया की टोपी थी, राजा की टोपी इतनी अच्छी तो लगी नहीं रही थी इस टोपी के सामने वो, है ना। तीसरे, खजाने की खुलती पोल। इस पाखी को कैसे पता चला कि धन घट गया है? तमाम बेगार करवाने, बहुत सख्ती से लगान वसूलने के बावजूद राजा का खजाना खाली ही रहता था। तो इतना कुछ करता था राजा, फिर भी उसका खजाना खाली रहता था। इतना ऐशो आराम, इतनी लश्करी, इतने लफाजिमे का बोझ खजाना संभाल भी, संभालता भी कैसे? तो इतनी मतलब होती है ना, इतने सारे कुक्स रख रखे हैं, तो सफाई वाले, तो सजावट वाले, इतना खजाना कैसे झेलता? तमाम लोग निकल गए, निकल आए थे यह अनोखा तमाशा देखने। मंत्री ने हेलो से कहा, यह मुँह फट तो महाराज को बेपर्दा ही करके दम लेगी। राजा तो बहुत घबरा रहा था, झट से बोल पड़ा, इसकी टोपी वापस कर दो, सिपाहियों से कहना मत। टोपी वापस करूँगा कि और हवा में उछाल दी गई। गौरैया ने फिर से टोपी पहन ली और उड़ उड़कर कहने लगी, यह राजा तो डरपोक है, निरा डरपोक, मुझसे डर गया, तभी तो मेरी टोपी लौटा दी। तो पहले कहा राजा ने कि इसकी टोपी लौटा दो और सिपाहियों से मत कहना। अब जैसे ही गौरैया को टोपी मिली तो वो चिल्ला चिल्ला के कहने लगी कि ये राजा तो बड़ा डरपोक है, बड़ा डरपोक है, इसने डर के मारे मेरी टोपी लौटा दी है। कौन इस मुँह फटके मुँह लगे, क्यों मंत्री जी, कहकर राजा ने अपनी टोपी कसकर पकड़ ली। तो फिर एकदम से राजा ने अपनी टोपी कसकर पकड़ ली, कहा कि इस मुँह फटके मुँह कौन लगे, है ना मंत्री जी, और बस चुपचाप बैठ गया। यही था पूरा चैप्टर। इसमें देखिए बेसिकली ना यही बताने की कोशिश की गई है कि अगर आप किसी से अच्छा काम करवाना चाहते हैं तो उसका अच्छा मोल भी दिया जाए। फ्री में काम जो होता है वो अच्छा नहीं होता है, और अगर किसी से प्यार से कह करके काम करवाया जाता है तो वो अच्छे से काम करता है। बस यही था इसमें। तो दो वीडियोस बने इसके, और अब हमारी हिंदी की बुक भी कंप्लीट हो गई है और भारत की खोज भी कंप्लीट हो गई है। अब हम करेंगे संस्कृत, फिर करेंगे साइंस, और मैथ्स भी हमारी कंप्लीट है, है ना। तो कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइए। अच्छा लगा तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। Thank you.